मिशन मेरिट के इस वीडियो में आपका स्वागत है, जिसमें हम सेट टू देख रहे हैं, इंग्लिश सब्जेक्ट है आपका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसमें देखते हैं आपके किस तरह के प्रश्न इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो यहाँ पे पहला जो प्रश्न है आपका, पैसेज पढ़ना है, उसके बाद में जो है इसके आंसर्स देने हैं। तो यहाँ जो आप देख सकते हैं, Kumar was cutting a branch of tree in his garden. तो कोई कुमार आदमी है जो अपने गार्डन में ट्री को काट रहा है, उसके ऊपर जो है ये पैराग्राफ है, ठीक है। <clears throat> इसमें जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है, why did Kumar think the man was foolish. जब इस पैराग्राफ को पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि क्वेश्चन क्या पूछना चाहता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछना चाहता है वाई डिड कुमार थिंक, जो है कुमार क्यों सोचता था कि जो आदमी है वो बेवकूफ़ है, ठीक है। तो Kumar thought that the man was foolish person who has no work to do and goes about telling other people what to do and what not to do. यानी कि कुमार को इसलिए वो इंसान जो है मूर्ख लगता था क्योंकि कुमार सोचता था कि उसके पास कोई काम नहीं है करने को, और जो है वो केवल जो है अपना समय व्यतीत करता है लोगों को ये बताने में कि उनको क्या करना चाहिए और नहीं करना चाहिए। उसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, इसमें पूछा गया है why did the man stop on seeing Kumar. तो वो आदमी क्यों रुका था कुमार को, जो लकड़ी काट रहा था कुमार को देखते हुए। The man stop on seeing Kumar as he was sitting on the same branch which he was cutting. जिस पेड़ के डाल को वो काट रहा था उसी डाल पे वो जो है कुमार बैठा हुआ था। ये इसी वजह से वो आदमी जो है रुक गया, कोई भी इंसान रुक जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो है आपके पूछा गया है when did Kumar feel that the man was right और what did he say then. और कुमार को कब विश्वास हुआ कि वो आदमी सही कह रहा था कि तुम भाई गिर जाओगे, है ना। तो और उसके बाद में what did he से, और उसके बाद उसने क्या कहा था। तो व्हेन कुमार फॉल डाउन, जब कुमार गिर गया, and the tree and tree he feel that from the tree, sorry, when Kumar fall down from the tree he feel that the man was right. तो जब वो गिरा तब उसको समझ में आया कि भैया वो आदमी तो सही था। Then he says that the man knows the future. तो वो क्या कहता है, ये इंसान तो भविष्य जानता है, क्योंकि इसने इसको पहले ही बोल दिया था कि आप जो है भाई कुमार तुम इस पेड़ से गिर जाओगे। उसके बाद चौथा क्वेश्चन है, future make a meaning future make a meaningful sentence with the word future. तो देखो यहाँ पर जो है सीधा सीधा हम लिख देंगे Kumar thought that the man knew the future. तो यहाँ पे सीधा सीधा ये क्या है कि ये पहले आपको फ्यूचर दे दिया, यहाँ पे सीधा सीधा इसको कहना था क्वेश्चन को make a meaningful sentence with the word future, ठीक है। तो ये दो बार फ्यूचर दे दिया है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, give a suitable title to the for the passage. तो पैसेज का सुटेबल टाइटल क्या हो जाएगा, फुलिश वुड कटर या फुलिश कुमार। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें complete the sentence while he was sawing other man passed in the street, ठीक है। तो ये आप जो पैराग्राफ पढ़ोगे ना उसी में इस लाइन को आगे दिया गया है, तो आपको ढूँढने की जरूरत नहीं, बस पैराग्राफ में देखोगे तो मिल जाएगा। My God that man knows the future, ठीक है, ये भी आपको मिल जाएगा पैराग्राफ में। इसके बाद में noun form of life, life का नाउन फॉर्म क्या होता है, लाइफ होता है, ठीक है। नाउन फॉर्म जो चाइल्ड का क्या होता है, जैसे आपको पूछा जाता है, ठीक है ना, चाइल्ड का प्लूरल क्या होता है, बहुवचन क्या है, ये मुझे कमेंट करके बता देना। सेक्शन बी की बात करते हैं, राइटिंग एंड ग्रामर सेक्शन से। तो यहाँ पर जो है write a letter to your uncle, thanking करना है उनको नाइस बर्थडे गिफ्ट के लिए, ठीक है। तो आप जो है अपना एड्रेस लिखेंगे, अगर एड्रेस आपको क्वेश्चन पेपर में नहीं दिया तो आपको एड्रेस, उसके बाद आपको डेट लिखनी है, ध्यान रखना है फॉर्मेट यही रहेगा। फिर आप अंकल का नाम जो भी अगर पता है तो ठीक है, नहीं तो डियर अंकल लिखते हुए, ठीक है, और नहीं तो अंकल का नाम अगर आपको पता है तो डियर अंकल दिस, ठीक है, जो भी है उमेश, सुरेश, महेश जो भी है।
I I thank you most heartily for sending me wrist watch on my birthday present ठीक है? तो ये बोलता है कि मुझे बहुत ही मतलब मैं हार्दिक दिल से आपको धन्यवाद करता हूँ कि आपने जो मुझे एक घड़ी भेजी है मेरे बर्थडे प्रेजेंट के लिए, ठीक है? इस तरह से पैराग्राफ लिखा है, बहुत सावधानी से और समझ करके लिखा गया है। इसको आप जब पढ़ोगे तो आपको याद हो जाएगा, समझाने वाली कोई इतनी बड़ी विशेष बात इसमें नहीं है। अगले क्वेश्चन की बात करें write a letter to the chairman municipal corporation अब ये जो है पर्सनल लेटर नहीं है, अब क्या है ये आपको किसी न किसी अधिकारी को जो है <clears throat> लिखना है, इसलिए इसमें दो एड्रेस आएगा। एक तो आपका जो आप भेज रहे हो उसका एड्रेस और साथ साथ में डेट, ध्यान रखना। उसके बाद जो है मुंसिपल या जिसको भी आप पोस्ट ऑफ़िस को भेज रहे हो या फिर न्यूज़पेपर को भेज रहे हो, जो भी जिसको भी आप भेजोगे लेटर, उसका एड्रेस यहाँ पे आएगा, ठीक है? ध्यान रखना, आपका एड्रेस यहाँ पे आएगा। यहाँ पे क्या आएगा? आपका पता दिया है नहीं दिया है आपको अपने खुद बनाना पड़ेगा। कोई पता आप अपने घर का, पड़ोस का, अड़ोस का, स्कूल का, किसी का भी लिख सकते हो पता। और यहाँ पर जो है पाने वाले का पता, ये कौन सा है? पाने वाले का पता, जो पाएगा पाने वाले का एड्रेस है यहाँ पे। और ध्यान रखो कि ये जो है कौन सा लेटर है? ये ऑफिशियल लेटर है। ऑफिशियल लेटर में हमेशा ये चीज़ दो एड्रेस आपको देनी पड़ेंगी, ध्यान रखना है आपको, ये चीज़ बता दी मैंने। ऑफिशियल लेटर, ठीक है? ऑफिशियल मतलब आप अपने परिवार संबंधी रिश्तेदार, किसी को, फ्रेंड, दोस्त, किसी को नहीं लिख रहे हो, आप किसी ऐसे पर्सन को लिख रहे हो जो कार्यालय में किसी में काम करता है या किसी पत्रिका या संपादक पद पे कार्य करता है या नगर पालिका में कार्य करता है या फिर पोस्ट ऑफिस में कार्य करता है। बहुत सारी जगह हैं जहाँ पे गवर्नमेंट ऑफिस है, उनको लिखने के लिए ऑफिशियल लेटर में दो तरह के एड्रेस आते हैं। पहले आपका पता, उसके बाद डेट। डेट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये डेट नहीं डालोगे तो एक नंबर कट जाएगा, ठीक है? इसके बाद रिस्पेक्टेड करते हुए आप जो है अपनी सैनिटरी कंडीशंस जो है उसकी तरफ उनका कंडीशन जो है <coughs> अपनी लोकेलिटी में, सॉरी, उनका ध्यान अवगत कराते हुए लेटर लिख दोगे। एक बार पढ़ोगे आपको समझ में आ जाएगा, बहुत ही सिंपल वर्ड से लिखा जा रहा है, जहां पर समझाने वाली कोई बात होगी बता देंगे। यहाँ पर जो है आपको राइट पैराग्राफ करना है, importance of games and sports और इंपॉर्टेंस ऑफ न्यूज़पेपर, दोनों में से किसी एक पर ही आपको करना है क्योंकि और ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। तो importance of games and sports पे हमने यहाँ पैराग्राफ बनाया है, अपने हिसाब से आप चाहें तो अपने गेम्स और स्पोर्ट्स को अपनी रुचि के हिसाब से चेंज कर सकते हैं, पैराग्राफ को चेंज कर सकते हैं। बाकी अगर सेम पैराग्राफ रखना चाहते हैं तो सेम पैराग्राफ भी आप याद कर सकते हैं, ठीक है। इसका जो दूसरा पार्ट था इंपॉर्टेंस ऑफ न्यूज़पेपर, ठीक है, तो न्यूज़पेपर के बारे में भी हमने बता दिया है, तो आप अगर चेंज करना चाहें तो चेंज करें, अदरवाइज इसको आप लिख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट की बात करें, रिपब्लिक डे वाज सेलिब्रेटेड, आपके स्कूल में गणतंत्र दिवस मनाया गया, उसके ऊपर पैराग्राफ लिखना है छोटा सा, इसको डिस्क्राइब करते हुए। तो ये पैराग्राफ जो है हमने लिख दिया, एक गणतंत्र दिवस जो स्कूल में कैसे मनाया गया है और क्या उसके अंदर हुए थे, जो भी चीज़ें हमने इसमें मेंशन कर दी हैं, तो आप भी इस तरह से मेंशन करते हुए इसको लिख सकते हो। इसके बाद जो कंक्लूजन निकालना चाहो तो कंक्लूजन लिख सकते हो, बहुत ही बेहतरीन रहता है, एग्जामिनर समझ जाता है कि बच्चे ने बहुत बेहतरीन लिखा है। जरूरी नहीं है कि आप पूरा का पूरा जैसा हमने लिखा है वैसा लिखो, आप कम भी कर सकते हो। इसके बाद जो फिलअप्स आपको दे दिए गए हैं, यहाँ पे सुटेबल आपको ऑप्शन चूज करना है, यहाँ पे ऑप्शन मिल रहे हैं आपको। तो यहाँ पे all the news, all the news dash true, तो यहाँ पे इज और आर है। अगर यहाँ पे ऑल नहीं लगा होता तो the news is true आ जाता। न्यूज तो खुद ही खबर होती है, तो एस लगने का मतलब ये नहीं कि बहुवचन हो गया, ये प्लूरल नहीं हुआ, ठीक है, ध्यान रखना, ये सिंगुलर ही रहता है हमेशा। तो यहाँ पे न्यूजेस, न्यूज बहुत खबरें तो न्यूजेस नहीं लिखते, ठीक है ना, ऑल न्यूज लिख देंगे तो बहुत सारी खबरें हो गई तो और आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद में यू एंड सी, जब दो को जोड़ा जाता है एंड लगा करके तो वो भी वो सिंगल ही माना जाता है, ध्यान रखना है। तो यहाँ पर जब सिंगल माना जाएगा तो एस या एस लगता है, आपको प्रेजेंट टेंस में पता है, तो यहाँ पे लव्स लग जाएगा। उसके बाद जो है we were so late that we dash hear the speech, तो हम नहीं सुन सकते हैं ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कुड नॉट आ जाएगा, ठीक है। कैन नॉट तो वो बात ही नहीं है कि हम लेट हो गए ना, तो हम नहीं सुन सकेंगे, ठीक है ना, उस बात की हो रही है, तो यहाँ पे आपका कुड नॉट आएगा इसमें आंसर। उसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है <clears throat> इसमें बोला गया आपसे लिटरेचर सेक्शन का। तो यहाँ पर देखिए आंसर एनी थ्री रीड करना है पैराग्राफ को, उसके बाद में जो है आंसर देना है। पहला क्वेश्चन है what are the inhabitant of the land of rolling hills तो यहाँ पर जो है कौन कौन से हैं, उनके नाम आपको लिख देने हैं। एक तो आपका मार्शियल मैन है, ब्यूटीफुल वुमेन है और वाइल्ड क्रिएचर्स हैं, ठीक है। ये क्या है, all are the inhabitant of the land of the rolling hills, ठीक है। ये आप आगे इसके जोड़ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद है where does the piece of heaven situated, तो midway between the Mysore and the coastal town of Mangalore the piece of heaven situated. यहाँ पे सब कुछ जो है आपको लिखा गया है, ठीक है। देखोगे पैराग्राफ पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा। और नेक्स्ट जो है find the word from the passage which mean having to do with war. तो यहाँ पर क्या होता है, युद्ध मतलब जो having to do with war, तो मतलब हमें लड़ाई करना है, तो इस लड़ाई करने के लिए जो है मन बना लेते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, मार्शियल बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका। इसके बाद थर्टीन नंबर क्वेश्चन है द एक्सट्रैक्ट। अब इस एक्सट्रैक्ट को पढ़ लेना है, उसके बाद में आंसर्स देना है। पहला जिसमें पूछा गया name the poem from the extract has been taken, तो द ट्रीज से ये लिया गया है। इसके राइटर कौन है, तो एड्रिन रिच हैं। और इसके बाद में what does scarcely mean here, तो यहाँ पर बेयरली या फिर हार्डली होता है, बहुत ही मतलब क्या कहते हैं बहादुरी से, मतलब बहादुरी बोलो या फिर यूँ बोल सकते हैं, बहादुरी तो एग्जैक्ट वर्ड नहीं होता है, हार्डली मतलब बहुत ही मुश्किल से, है ना, बहुत ही मुश्किल से, क्योंकि स्कैरली बोल रहा है ना, तो स्कैर्सली क्या मतलब होता है, जिस चीज़ की कमी होती है ना, जिसकी जिसकी भी कमी होती है, लैक मतलब बोलते हैं, ठीक है, लैक बोलते हैं कमी। और जब कमी होती है ना तो बहुत ही इसमें जब हम कमी होती है ना तो इस एग्जैक्टली लैक नहीं होगा, यहाँ पे हार्डली जो है बेस्ट मीनिंग आता है इसका। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है उसकी बात करें, इसमें आपसे बोला गया है अगला जो प्रश्न है इसमें how are animals better than the human according to poet. तो पोएट के हिसाब से जो है एनिमल्स जो है इंसानों से बेहतर क्यों है, क्योंकि इनके पास जो है पीस ऑफ हैप्पी है, इनकी कोई डिमांड नहीं है, इनके अंदर कोई बैड क्वालिटीज़ नहीं है, ये सारी चीज़ इसमें लिख दोगे। उसके बाद में why did Flower want to meet Ausable, Ausable से फॉलोवर क्यों मिलना चाहता था, तो यहाँ पर यहाँ आंसर लिख दिया हमने, इस आंसर को पढ़ लीजिएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है इसमें आंसर एनी टू का, तो यहाँ पर जो है पूछा गया है when would the beggar come every day और what did children run to meet him, तो why did, sorry why did, तो बच्चे क्यों उससे जो है मिलने के लिए भागते थे ये आपको बताना, ठीक है। वो जो है चिल्ड्रन जो है उससे मिलते थे कि उनको जो है वो ब्रेड बहुत अच्छा लगता था ना। और what did Wally find about the bus journey और how did she find these details, ठीक है, इसके बारे में बताना। वाली का तो चैप्टर बहुत अच्छा पढ़ा होगा आपने। इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है how did Horace Danby plans his robberies, तो हॉरेस डैनबी जो है अपने रॉबरीज को कैसे प्लान प्लान करता था। उसके बाद है discuss the role of Ebright's mother in making him a scientist, Ebright की मदर ने उसको एक वैज्ञानिक बनने में कैसे मदद की, तो इसको आपको बता देना। तो इस तरह से ये क्वेश्चन पेपर था जिसको आपने देखा। नेक्स्ट सेट आपका आता रहेगा इसी तरह से, जो जो सेट हम अवेलेबल करा रहे हैं उनको पढ़िए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करिए। जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतना बेहतरीन तरीके से सॉल्यूशंस आपके आपके पास में पहुंचते रहेंगे। Thank you very much, have a good day.